चलिए अब हम पढ़ने वाले यहाँ पे C Language के बारे में। C Language के इंट्रोडक्शन के अंतर्गत हम सारी चीज़ें देखेंगे बेसिक रूप से। और C Language को बनाया किसने था, वो पर्सन यहाँ पे आपको दिख रहे हैं डेनिस रिची, ये फाउंडर है C Language के। और C Language को क्या बोला जाता है, मदर लैंग्वेज बोला जाता है। मदर लैंग्वेज क्यों बोला जाता है वो सारी चीज़ें आपको आगे जानने को मिलेगी, क्योंकि इसके अंतर्गत वो सारी चीज़ें हम सीखने वाले हैं जो किसी लैंग्वेज में हमको कुछ कुछ चीज़ें जो है छूट जाती है। यानी कि जो प्रोग्रामिंग है, प्रोग्रामिंग के बेसिक सारे कॉन्सेप्ट C Language के अंतर्गत अवेलेबल होते हैं। इसलिए अगर आप सी सीख लेते हैं, C Language सीख लेते हैं, तो आप बाकी सारी लैंग्वेज सीखने में आपको काफ़ी आसानी होने वाली। इसलिए C Language को मदर लैंग्वेज बोला जाता है। तो यहाँ पे मैं जो है बिगनर्स लेवल, यानी कि अगर आप C Language के बारे में जीरो भी नहीं जानते हैं तो मैं जीरो से स्टार्ट करूँगा हाई लेवल तक। तो आपको नहीं बनता है तो आप खुशी मनाइए कि आपको जो है यहाँ जो वीडियो है, ये आने वाला सारा वीडियो, इसमें आपको कंप्लीट C Language सिखाई जाएगी, प्रोग्राम बनाते तक, प्रोजेक्ट बनाते तक, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपको कुछ चीज़ें आती है, आप थोड़ा बहुत सीख चुके हैं, तो आप जो है टाइम स्टैम्प दे दूंगा मैं, जो वीडियो आएंगे उसमें उसमें जो है आप सारी चीज़ें क्या कर सकते हो, टाइम स्टैम्प के अकॉर्डिंग यहाँ पे देख सकते हो टॉपिक वाइज, ठीक है। तो चलिए C Language के बारे में बेसिक रूप से जान लेते हैं। पहले सबसे पहले बात करते हैं C Language के बारे में। तो C Language एक प्रकार की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। और प्रोग्रामिंग भी कौन सी, हमने पढ़े थे हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है। हाई लेवल प्रोग्रामिंग का मतलब होता है जिसमें कोडिंग हमारी समझने योग्य कोड में लिखी जाती है, जिसे बोला जाता है सोर्स कोड, ठीक है। और सोर्स कोड को अगर डेस्टिनेशन कोड में बदलना, बीच में लगते हैं ट्रांसलेटर प्रोग्राम, ट्रांसलेटर प्रोग्राम यहाँ लगेगा कंपाइलर, ठीक है। कहीं कहीं इंटरप्रेटर लगता है। आज की जो भी ओप्स वाली जो प्रोग्रामिंग आ रही है उसमें आपको इंटरप्रेटर देखने को मिलेगा। इंटरप्रेटर भी कंपाइलर जैसे ही होता है, परंतु यहाँ पे ये एग्जीक्यूट भी कर देता है लाइन बाय लाइन। और कंपाइलर क्या करता है, यहाँ पे ये सिर्फ कंपाइल करके देता है कंप्लीट रूप से, ठीक है। तो उनके बारे में हमने सारी चीज़ें देख ली हैं। तो C Language एक प्रकार की हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, परंतु ये जनरल पर्पस है, सामान्य उद्देश्य के लिए, जैसे कि डिवाइस ड्राइवर बनाना या फिर कोई ऑपरेटिंग सिस्टम और बहुत सारे जो कोड है, जैसे अभी कोर लाइब्रेरी लिखने को काम आती है एंड्रॉयड की, तो इन सभी का काम जो है C Language के द्वारा किया जाता है। यानी C Language की कोडिंग के द्वारा ही उनकी जो ये सारी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी की जाती है। और एक प्रकार की प्रोसीजरल ओरिएंटेड है। देखिए, एक होती है उप्स, एक होती है उप्स ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, एक होती है और प्रोसीजर ओरिएंटेड। तो प्रोसीजर ओरिएंटेड एक प्रक्रिया पर आधारित होती है, यानी कि हम जो भी काम करना है उसको अलग अलग जो है फंक्शन बनाना पड़ेगा। परंतु उप्स में क्या होता था, जब भी हम कोई काम को बार बार कर रहे हैं तो हम एक फंक्शन बनाकर रख देते हैं और उसको बार बार कॉल कर लेते हैं। यानी कि जो बनाकर रख रहा है उसको बोला जाता है क्लास, और जो कॉल किया जा रहा है उसको बोला जाता है ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो क्लास और ऑब्जेक्ट के पैटर्न पर जो चलती है वो उप्स कहलाती है। और नॉर्मली हम अगर C Language की बात करें तो प्रोसीजर ओरिएंटेड है।
ठीक है, प्रोसीजर पे काम करती है। और इसको बनाया गया था 1972 में। पर्सन का नाम था डेनिस रिची, जो कि हम पहले देख चुके हैं। और एक प्रयोगशाला थी जिसका नाम था A T and T Bell telephone, ठीक है। तो इस प्रयोगशाला में जो है इसका निर्माण किया गया था सी का। अब इसके पहले भी बहुत सारा बैकग्राउंड है, तो वो सारी चीज़ हम देखेंगे इसकी History के रूप में। डेनिस रिची ने C Language को जो है किसके लिए बनाया था, यहाँ यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। यूनिक्स जैसे कि हमारे विंडोज़ है, डॉस है, तो ऐसे ही यूनिक्स था। यूनिक्स का अपग्रेडेड हम देखें लाइनक्स है, तो यूनिक्स को जो ऑपरेटिंग सिस्टम था उसको बनाने के लिए C Language का निर्माण किया गया था डेनिस रिची के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा C Language जो है अगर आप अच्छे से सीख जाते हैं तो आपको सारी जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उनको सीखने में बड़ी आसानी होने वाली है, ठीक है। आप यहाँ देखिए C Language जो है लो लेवल प्रोग्रामिंग यहाँ कर सकते हैं हम। C Language के जो Features है उसके कारण देखिए सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का उपयोग मुख्य रूप से अगर देखें तो ऑपरेटिंग सिस्टम बनाने में यहाँ किया जाता है, डिवाइस ड्राइवर बनाने में किया जाता है, कंपाइलर का निर्माण करने में C Language का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा जैसे अन्य लैंग्वेज की बात करें तो वहाँ जो है आपको बहुत सारी चीज़ें छूट जाती है पढ़ने को, तो यहाँ आपको बेसिक सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिलेगी, जैसे कि प्रोग्रामिंग में वेरिएबल क्या होते हैं, डेटा टाइप्स क्या होते हैं, एरे क्या होते हैं, स्ट्रिंग क्या होती है, फंक्शन, स्ट्रक्चर, पॉइंटर, लूप, ये सारी बेसिक चीज़ें इन्हीं के जैसे यहाँ C Language में सारी चीज़ें पढ़ने को मिलेगी। तो आपको बाकी लैंग्वेज में जो है मतलब एक प्रकार से बेस के रूप में काम करेगी, इसलिए C Language को यहाँ पर मदर लैंग्वेज बोला जाता है। इसके अलावा History की बात करें, यानी कि इसके इतिहास की बात करें तो C Language बनने से पहले ये बहुत सारे स्टेप्स होकर गुजरी, उसकी लिस्ट हम देखेंगे। पहले हम यहाँ बेसिक रूप से देख लेते हैं, सन 1966 की बात करते हैं तो 1966 में एक पर्सन थे जिनका नाम था मार्टिन रिचर्ड। इन्होंने उसी प्रयोगशाला जिसमें डेनिस रिची हुआ करते थे, तो ए टी एंड टी बेल जो प्रयोगशाला थी यू एस ए में, ठीक है, उसी टाइम पे इन्होंने कुछ बेसिक Features को कंबाइन किया और एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बनाया जिसका नाम था BCPL। BCPL का फुल फॉर्म अगर देखें तो बेसिक कंबाइंड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ये उन्होंने बनाया। अब यहाँ पे BCPL जो है बड़ा सॉफ्टवेयर बनाने के लिए उपयुक्त तो नहीं थी क्योंकि ये लो लेवल स्टाइल में कोडिंग हुआ करती थी, तो इसलिए यहाँ पे जो है BCPL इसका नाम दिया गया। अब उसके बाद एक पर्सन और आए जिनका नाम था केन थॉम्सन। केन थॉम्सन जो थे इन्हीं के साथ में काम किया करते थे, मार्टिन रिचर्ड के साथ में, ठीक है। तो इन्होंने उसी लैंग्वेज को BCPL को ही अपग्रेड करके क्या किया गया उन्नीस सौ उनहत्तर में, मतलब 1969 में BCPL में सुधार किया और नाम रख दिया दूसरी लैंग्वेज बी लैंग्वेज, मतलब अपग्रेड किया गया, अपग्रेड करने के बाद उसका नाम बदल दिया गया तो उसका नाम रख दिया गया बी लैंग्वेज। तो यहाँ जो यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम लिखना चाहते थे कि केन थॉम्सन, उसके लिए ये उपयुक्त थी। इन्होंने बताया मार्टिन रिचर्ड को कि जो इन्होंने बनाया है बी लैंग्वेज, ये यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम लिखने के लिए काफ़ी अच्छी है। परंतु उसके बाद फिर ए टी एंड टी बेल में ही इनके साथ में ही थे डेनिस रिची। डेनिस रिची ने जो है 1972 में C Language को बनाया, मतलब इन्होंने बी लैंग्वेज को अपग्रेड किया और C Language बनाया और केन थॉम्सन को कहा कि अगर हम C Language के थ्रू यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम लिखते हैं तो ज़्यादा Features उसमें ऐड कर पाएंगे, ठीक है। तो और ये काफ़ी पोर्टेबल भी होंगे, तो इसलिए इन्होंने जो है C Language का निर्माण किया। तो ये जो C Language बनी उन्नीस सौ बहत्तर में बनी, डेनिस रिची के द्वारा बनाया गया A T and T Bell प्रयोगशाला में, ठीक है।
अब बात करते हैं, कुछ लिस्ट दी है, जैसे एल्गो सबसे पहले C Language बनने से पहले देखें तो 1960 में एल्गो बनाई गई इंटरनेशनल ग्रुप के द्वारा, फिर BCPL Martin Richard के द्वारा उन्नीस सौ छियासठ में, ट्रेडिशनल सी हम देखें तो उन्नीस सौ उनहत्तर में केन थॉम्सन, फिर सी बनी उन्नीस सौ बहत्तर में, फिर सी के कुछ अपग्रेडेड चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, ठीक है। इसके बाद कुछ इसकी विशेषता यानी कि इसके Features की बात करें C Language की, तो Features ऑफ C Language तो कैसी है, काफ़ी ईजी है सीखने में, मतलब सरल और आसान, आसानी तरीके से हम जो है प्रोग्रामिंग को सीख सकते हैं। इसके अलावा C Language में इंग्लिश जैसे जो कमांड होती है, इंग्लिश लैंग्वेज के थ्रू जो कमांड हम लिखते हैं, इंस्ट्रक्शंस हम लिखते हैं, उनको पढ़ना, उनमें कोडिंग करना, उनको समझना काफ़ी आसान होता है प्रोग्रामर के लिए, ठीक है। ये उप्स नहीं है, ये प्रोसीजर ओरिएंटेड है, मतलब कोई भी काम करने के लिए नॉर्मली जो प्रोसीजर होती है उसको फॉलो करना होता है, तो ये प्रोसीजर ओरिएंटेड है, काफ़ी पावरफुल है और केस सेंसिटिव है। केस सेंसिटिव मतलब कैपिटल और स्मॉल को ध्यान में रखकर ये प्रोग्रामिंग की जाती है। कंपाइलर बेस्ड है, मतलब कोई भी कोड सोर्स कोड से डेस्टिनेशन कोड में बदल रहा है तो कंपाइलर की ज़रूरत पड़ती है। डायनेमिक प्रोग्रामिंग है, यानी कि चेंजेबल हो सकता है। C Language का जो है, C Language एक मिडिल लेवल लैंग्वेज है, यानी कि इसमें लो लेवल के भी कुछ Features है और हाई लेवल भी, यानी कि मिडिल लेवल की प्रोग्रामिंग इसमें की जा सकती है। C Language ऑपरेटिंग सिस्टम बनाने, उसके बाद एम्बेडेड सिस्टम डेवलपमेंट करने में सबसे अधिक इस्तेमाल की जाने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। और C Language पोर्टेबल भी है। पोर्टेबल का मतलब होता है इसके कोड को हम एक जगह दूसरी जगह आसानी से रन करा सकते ले जाकर। सिंटैक्स बेस्ड लैंग्वेज है, मतलब पहले प्रोग्राम लिखने से पहले हमको एक सिंटैक्स समझना पड़ता है कि एक रूपरेखा क्या है इसकी, ठीक है। इसके बाद C Language एक जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और बाकी सभी लैंग्वेज के जो बेसिक Features है इसमें जो है इंटीग्रेट कर दिए गए हैं, इसलिए C Language काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये तो थे इसके Features. अब बात करते हैं C Language इतना महत्वपूर्ण क्यों है, ठीक है। तो महत्वपूर्ण आपको समझ में आ गया, इसकी इंपॉर्टेंस जो है वो आपको समझ में आ गई होगी, क्योंकि जो डेटाबेस है ओरेकल, माई ये सभी जो है किसमें बनाया गया है, C Language से ही बने हैं। जो आप कंप्यूटर में कोई भी डिवाइस अटैच करते हो, प्रिंटर है या कोई अन्य डिवाइस इसी साइड टाइप की, तो उनके जो ड्राइवर होते हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं, वो किस में बनाया गया है, C Language में बनाया गया है। इसके अलावा जो एंड्रॉयड है उसकी कोर लाइब्रेरी सी में लिखी गई है। आज के समय में जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम है वो C Language में ही बने हैं, जैसे कि यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें, ठीक है, वेब ब्राउज़र के काफ़ी पार्ट C Language में लिखे गए हैं। इसके अलावा C Language के कुछ उपयोग देख लेते हैं, जैसे हमने देखे ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें बना सकते हैं हम, विंडोज़, लाइनक्स, मैक, ठीक है। इसके अलावा कंपाइलर मतलब जो ट्रांसलेटर प्रोग्राम है वो इसमें बना सकते हैं। टेक्स्ट एडिटर जैसे नोटपैड है, नोटपैड प्लस प्लस है और अन्य कोई टेक्स्ट एडिटर वो C Language में बना सकते हैं। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर जैसे कि आ, हम बहुत सारे जो सॉफ्टवेयर देखते हैं, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के अंतर्गत डिस्क क्लीनअप आता है, डिस्क डिफ्रेगमेंटर आता है, सभी जो है C Language में बने हैं। डेटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर जैसे कि ओरेकल, माई हमने देखे और डिवाइस ड्राइवर, ये सभी जो है C Language में हम बना सकते हैं, इसलिए C Language काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है।
अब जब C Language इतनी महत्वपूर्ण है तो C Language को सीखे कैसे, ये सवाल पैदा होता है। तो C Language को सीखना कहते हैं। नॉर्मली अगर बात करें कोई हम लैंग्वेज सीखते हैं तो C Language सीखने से पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले जैसे मान लीजिए हिंदी सीख रहे हैं तो हिंदी में हमको देखिए अक्षर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, अक्षर पढ़ना पड़ेगा, शब्द पढ़ना पड़ेगा, शब्द के बाद जो है उसका सेंटेंस यानी वाक्य बनाना पड़ेगा, वाक्य के बाद उसका जो पूरा पैराग्राफ है, ठीक है, तो वो कंप्लीट हमको ये सीखना पड़ता है। उसी प्रकार इंग्लिश हम सीख रहे हैं तो इंग्लिश सीखने के लिए हमको क्या पढ़ना पड़ता है, अल्फ़ाबेट, कैरेक्टर, वर्ड्स, उसके बाद सेंटेंस, ठीक है, सेंटेंस के बाद हम देखें तो हमको पैराग्राफ बनाना सीखना होता है। तो ये सारी चीज़ें प्रोसेस में होकर गुजरती, मतलब हम छोटी इकाई से बड़ी इकाई तक सीखने की कोशिश करते हैं। उसी प्रकार अगर हम C Language सीखना चाहते हैं तो जैसे नेचुरल लैंग्वेज सीखते हैं वैसे ही हम C Language सीखेंगे। अच्छा, लैंग्वेज होती क्या है, लैंग्वेज आपको मैंने बता दिया है, दो व्यक्तियों के बीच में आपस में कम्युनिकेशन करना है या उनके विचारों का आदान प्रदान करना है तो लैंग्वेज जरूरी होता है। उसी प्रकार अगर हम कंप्यूटर से कम्युनिकेशन करना चाहते हैं तो लैंग्वेज जरूरी होती है, उसके लिए यूज़ होती है कंप्यूटर लैंग्वेज यानी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। उसी प्रोग्रामिंग में आती है C Language. तो लैंग्वेज आपको समझ में आ गई सीखना क्यों जरूरी है। तो हम देखते हैं पहले, जैसे देखिए नॉर्मली लैंग्वेज सीखते हैं तो अल्फ़ाबेट, कैरेक्टर, स्पेशल सिंबल, इन सभी को सीखे, फिर उससे मिलकर क्या बनता है, वर्ड्स बनते हैं, फिर सेंटेंस बनता है, सेंटेंस के बाद पैराग्राफ बनता है। तो ये सारी चीज़ हमको यहाँ पे देखने को मिलती है। पर यदि हम बात करें प्रोग्रामिंग की यानी C Language की, C Language में हमको टोकन सीखना होता है। टोकन्स का मतलब होता है जैसे आइडेंटिफायर्स होते हैं, जैसे किसी वेरिएबल को हम देखें, कीवर्ड सीखना होगा, इंस्ट्रक्शंस, ये सारी चीज़ें यानी कि कीवर्ड, ये सारी चीज़ों से मिलकर क्या बनता है, इंस्ट्रक्शंस बनता है। इससे मिलकर स्टेटमेंट बनेगी, स्टेटमेंट से मिलकर प्रोग्राम बनेगा और प्रोग्राम से मिलकर क्या बनता है, सॉफ्टवेयर। तो इस प्रकार हम देखें तो हमको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखने के लिए भी उसी मेथड को फॉलो करना होगा जैसे कि हम नेचुरल लैंग्वेज सीखते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा आपको कि जो हम प्रोग्रामिंग है वो कैसे सीखते हैं। तो हमने यहाँ बहुत सारी चीज़ें पढ़े, यानी C Language के बारे में इंट्रोडक्शन देखा, उसके बाद उसके कुछ विशेष Features देखे, History देखे, उसके बाद C Language क्यों महत्वपूर्ण है, ठीक है, उसके अनुप्रयोग देखे, उसके बाद उसको सीखे कैसे, ये सारी चीज़ हमने देखे। इसके बाद हम जो है सी की I D E के बारे में यहाँ पे विस्तार से जानने वाले हैं।